हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संगीता। मैं आप सभी का स्वागत करती हूं अपने YouTube channel cook with sangeeta up में। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं आलू की kurkuri tikki की recipe. तो टिक्की बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें उबले हुए चार पांच आलू लिए हैं और इनको अच्छे से हम मैश कर लेंगे। इनको ज़्यादा बारीक नहीं मैश करना है, बस ऐसे ही रफली तोड़ लेना है। उसके साथ ही हम इसमें एक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे, साथ में ही हरी मिर्च मैंने काट के ली है और साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया मैंने डाल दिया है। दो चम्मच कॉर्नफ्लोर इसमें ऐड कर देंगे। कुटी हुई लाल मिर्च एक चुटकी लेंगे, एक चुटकी साबुत जीरा और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। इन सभी मसालों को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। तो अब इस स्टेज पे हमें इन मसालों को आलूओं में काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है ताकि आलू में ज़्यादा बड़े लम्स ना रह जाएं। इसलिए इन्हें हम हाथ की सहायता से काफ़ी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पेस्ट हमारा बन कर के रेडी हो गया है। अब हम इसके लिए एक घोल तैयार करेंगे। तो एक मिक्सिंग बाउल में मैंने एक कटोरी मैदा लिया है। मैदे में हम नमक डाल देंगे थोड़ा सा और साथ ही पानी डाल करके इसका एक अच्छा सा घोल रेडी कर लेंगे। तो इसको काफ़ी अच्छे से चला करके मिक्स करिएगा ताकि इसमें लम्स ना पड़े, इस मैदे में गुठलियाँ ना रह जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमको इतना ही पतला घोल तैयार करना है। तो देखिए इसमें कोई लम्स नहीं है, पेस्ट हमारा काफ़ी अच्छा बनकर के रेडी हो गया है। तो जो हमने आलू का भरता लिया था, हम उसकी गोल गोल टिक्की बनाएंगे। हाथों की सहायता से इसकी गोल टिक्की बना लेंगे और साथ में ही हम इसको मैदे में डिप कर लेंगे। इसको काफ़ी अच्छे से कोट करिएगा और उसी में होल्ड कर कर के इसका एक्स्ट्रा जो घोल लगा हुआ है उसको निकाल लेंगे। इधर गैस पे हमने एक तवा गरम किया है और उस पर हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल डाल करके इसको हम अच्छे से पूरे तवे पे फैला देंगे और जो हमने टिक्की मैदे के घोल में कोट किया है उसको हम इस पे डाल देंगे। तो हम सभी टिक्कियों को अच्छे से उलट पलट करके क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम होना चाहिए। अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो टिक्की हमारी जल जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ से हमारी टिक्की गोल्डन ब्राउन होने लगी है। तो इनको हम अच्छे से उलट पलट करके पका लेंगे अच्छे से।
तो काफ़ी अच्छे से चला करके हम इनको पका लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी टिक्की हमारी बन करके रेडी हो गई है। अब हम इनको एक प्लेट में अलग निकाल लेंगे। सारी टिक्कियों को हम बाहर निकाल लेंगे। तो आइए हम इनको प्लेट आउट करके देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, टिक्की हमारी बन करके रेडी हो गई है। आप इसको नाश्ते में इस्तेमाल कर सकते हैं, खाने में काफ़ी टेस्टी होती है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.